Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelve. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमित कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे chapter 12 जिसका नाम क्या है, factorisation, उसकी exercise 12.1, मतलब exercise 12.1 हम स्टार्ट करने वाले हैं। एंड प्रीवियस वीडियो में हम क्या देख चुके हैं कि factorisation क्या होता है, साथ ही में हम रीग्रुप करके किसी भी एक्सप्रेशन को फैक्टराइज कैसे कर सकते हैं ये भी मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में पढ़ाया था। एंड हमने ncert के कुछ एग्जाम्पल्स भी सॉल्व किए थे। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, सबसे पहले जाके आपको वो वीडियो देखनी है। वो वीडियो समझ में आए तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना है एंड then फिर आना है इस टॉपिक पर, मतलब exercise 12.1 पर। चलिए तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, find the common factors of the given terms. मतलब यहाँ पर हमें अलग अलग टर्म्स देके रखे हैं, हमें क्या करना है, उनके कॉमन फैक्टर्स फाइंड आउट करना है। तो क्या हम कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्वेश्चन फर्स्ट क्या देके रखा है, ट्वेल्व एक्स एंड थर्टी सिक्स। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे ट्वेल्व एक्स। अगर हम करते हैं ट्वेल्व एक्स को फैक्टराइज, ठीक है, प्राइम factorisation निकालना होगा, फैक्टर्स निकालने होंगे। तो फैक्टर्स कैसे निकालते हैं, सबसे पहले तो जो हमें ट्वेल्व दिख रहा है उसका प्राइम factorisation कर देंगे, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व एंड टू थ्री ज़ा सिक्स एंड then उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, two multiply by two multiply by three multiply by x, ठीक है। Then उसके बाद हमें क्या दिख रहा है, थर्टी सिक्स, तो यहाँ पर हम थर्टी सिक्स लिखेंगे एंड थर्टी सिक्स के भी हम प्राइम फैक्टर्स निकाल लेंगे। यहाँ पर क्या आएगा, थर्टी सिक्स देन टू, तो यहाँ पे टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स, टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड then उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री। तो यहाँ पर फैक्टर्स क्या आ रहे हैं, two multiply by two multiply by three multiply by three, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हमें क्या करना है, अब हमें कॉमन फैक्टर्स लिखने हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे common factors of Twelve x and thirty six क्या है कॉमन फैक्टर्स? हमें क्या कॉमन दिख रहा है? यहाँ पर भी टू है, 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 यहाँ पर भी थ्री है एंड यहाँ पर भी थ्री है। इसका मतलब क्या है, two multiply by two multiply by three हो जाएगा। तो टू टू ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो कॉमन फैक्टर क्या आ रहे हैं, कॉमन फैक्टर्स आ रहे हैं ट्वेल्व, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या है यहाँ पे? सेकंड क्वेश्चन है two y and twenty two x y, ठीक है। दोनों में से हमें क्या करना है, दोनों में से हमें कॉमन फैक्टर्स निकालने हैं। तो अगर हम बात करें टू वाई की तो टू मल्टीप्लाई बाय वाई इसके फैक्टर्स हो जाएंगे एंड ट्वेंटी टू एक्स वाई की बात करें तो two multiply by eleven multiply by x multiply by y इसके क्या होंगे, फैक्टर्स होंगे। अब फैक्टर्स लिख लिए, अब हमें क्या करना है, अब हमें कॉमन फैक्टर्स लिख लेने हैं, ठीक है। तो common factors, common factors of 2y and 22xy, तो कॉमन फैक्टर्स क्या होंगे यहाँ पे, हमें सिर्फ टू कॉमन दिख रहा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में, बस ऐसे ही सिंपल तरीके से हमें कर देना है। सबसे पहले तो फैक्टर्स लिखेंगे एंड then common factors, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या है, थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या है, fourteen P Q and twenty eight P square Q square, इसमें से भी हमें क्या करना है, कॉमन फैक्टर्स निकालने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखें फोर्टीन पी क्यू, तो फोर्टीन पी क्यू के फैक्टर्स क्या होंगे, two multiply by seven multiply by P multiply by Q, ठीक है। ऐसे ही अगर हम देखें twenty eight P square Q square, तो इसमें क्या फैक्टर्स होंगे, तो क्या करना होगा, या तो हम क्या कर सकते हैं ट्वेंटी एट का प्राइम factorisation निकाल सकते हैं या फिर डायरेक्टली भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, टू वन ज़ा टू एंड टू फोर ज़ा एट, ठीक है। देन उसके बाद टू सेवन ज़ा फोर्टीन एंड देन उसके बाद सेवन वन ज़ा सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ रहा है, two multiply by two multiply by seven multiply by P square लिखा है, तो मतलब पी मल्टीप्लाई बाय पी होगा, multiply by Q multiply by Q हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्यू स्क्वायर भी है। तो अगर हम बात करें कॉमन फैक्टर्स की, तो टू हमें कॉमन दिख रहा है, सेवन सेवन हमें कॉमन दिख रहा है, पी पी हमें कॉमन दिख रहा है, क्यू क्यू हमें कॉमन दिख रहा है, तो यहाँ पर कॉमन फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, Common factors of 14pq and 28p square q square is equal to क्या है यहाँ पे common 2 multiply by 7 multiply by p multiply by q, ठीक है। तो क्या बन रहा है टू सेवन ज़ा फोर्टीन एंड साथ ही में क्या आ जाएगा पी क्यू, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या देके रखा है क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर क्या है, two x three x square and four. तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिखेंगे टू एक्स, तो क्या होगा टू मल्टीप्लाई बाय एक्स। फिर हम लिखेंगे यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर, तो क्या होगा three multiply by x multiply by x. Then उसके बाद फोर दे के रखा है तो यहाँ पे टू मल्टीप्लाई बाय टू आ जाएगा, ठीक है। तो अगर हमें फाइंड आउट करना है कॉमन फैक्टर्स तो हम देखेंगे इनमें से कौन सा कॉमन दिख रहा है हमें। तो यहाँ पर हमें x कॉमन दिख रहा है लेकिन यहाँ पे x नहीं है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू है लेकिन यहाँ पे टू नहीं है, तो हमें कॉमन तो कुछ मिल नहीं रहा। अगर हमें कुछ ऐसे केस देखने को मिलते हैं जहाँ पे हमें कॉमन कोई फैक्टर नहीं मिलता है तो उनका कॉमन फैक्टर क्या आता है, उनका कॉमन फैक्टर आता है वन। तो यहाँ पर हम लिख देंगे common factor of 2x, 3x square and 4 is equal to 1, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। एंड साथ ही में वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर भी करना है। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, six A B C and twenty four A B square and twelve A square B, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर हम लिख सकते हैं two multiply by three multiply by A multiply by B multiply by C. सबसे पहले तो हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हमें इन्हें टुकड़ों में बांट देंगे, मतलब इनके फैक्टर्स लिखेंगे, ठीक है, स्प्लिट कर देंगे। एंड then उसके बाद ट्वेंटी फोर ए बी स्क्वायर, तो इसका आंसर क्या होगा, ट्वेंटी फोर ए बी स्क्वायर। तो ट्वेंटी फोर का हम क्या करेंगे, प्राइम factorisation निकालेंगे। ट्वेंटी फोर का प्राइम factorisation निकालेंगे तो टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स एंड देन उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। आया समझ में? तो यहाँ पर जब हमने इसे टुकड़ों में बांटा तो क्या आ रहा है, two multiply by two multiply by two multiply by three and then उसके बाद a multiply by b multiply by b आ जाएगा, ठीक है। तो हमने सारे फैक्टर्स लिख लिए। अब हम क्या करेंगे, अब हम ट्वेल्व ए स्क्वायर बी के भी फैक्टर्स लिख लेंगे। तो क्या आएगा यहाँ पे, two multiply by two multiply by three multiply by A multiply by A multiply by B, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हमें क्या देखना है, अब हमें कॉमन फैक्टर्स देखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें कॉमन फैक्टर्स, तो कॉमन फैक्टर्स क्या आएंगे, तीनों में ही टू कॉमन दिख रहा है, तीनों में ही हमें थ्री भी कॉमन दिख रहा है, तीनों में हमें ए भी कॉमन दिख रहा है, तीनों में हमें बी भी कॉमन दिख रहा है, उसके अलावा और कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा। तो यहाँ पर क्या आएगा, two multiply by three multiply by A multiply by B, जिसका मतलब क्या है टू थ्री ज़ा सिक्स एंड साथ में क्या आ जाएगा, साथ में ए बी आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर इन तीनों टर्म्स में हमें कॉमन क्या मिल रहा है, सिक्स ए बी कॉमन मिल रहा है, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, सिक्स्थ क्वेश्चन। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है, sixteen x cube minus four x square and thirty two x, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखें सिक्सटीन एक्स क्यूब को, तो इसके अगर हम फैक्टर्स निकालते हैं तो क्या आएंगे, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट एंड then उसके बाद टू टू ज़ा फोर एंड then उसके बाद टू वन ज़ा टू, ठीक है। तो क्या आ रहा है यहाँ पे, two multiply by two multiply by two multiply by two multiply by x multiply by x multiply by x, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट क्या देके रखा है, नेक्स्ट हमें देके रखा है माइनस फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, minus two multiply by two, क्योंकि टू टू सा क्या होता है, फोर होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे माइनस भी लगा है तो हम यहाँ पे माइनस भी लगा देंगे, ठीक है। देन उसके बाद x multiply by x, then उसके बाद हमें क्या दिख रहा है, थर्टी टू एक्स। तो हम क्या करेंगे, इसके भी फैक्टर्स निकालने हैं। तो एज आई टोल्ड यू यहाँ पे क्या होगा, थर्टी टू का भी हम प्राइम factorisation निकाल देंगे, ठीक है। तो टू सिक्सटीन ज़ा थर्टी टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, देन उसके बाद टू फोर ज़ा एट एंड देन उसके बाद टू टू ज़ा फोर एंड देन उसके बाद टू वन ज़ा टू। तो यहाँ पर फैक्टर्स क्या आ रहे हैं, two multiply by two multiply by two multiply by two multiply by two and then उसके बाद x भी है तो मल्टीप्लाई बाय x कर देंगे, ठीक है। देन हमें क्या बताना है, हमें बताना है यहाँ पे कॉमन फैक्टर्स। तो तीनों के कॉमन फैक्टर्स क्या आ रहे हैं, common factors of sixteen x cube minus four x square and thirty two x is equal to, तो हमें क्या दिख रहा है, तीनों में ही टू है, तीनों में ही टू है, ठीक है। यहाँ पर टू एंड टू, यहाँ पर टू एंड टू, यहाँ पर टू एंड टू। आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर माइनस का साइन है तो माइनस के साइन को हम कर देंगे इग्नोर, हम सिर्फ यहाँ पे क्या देखेंगे, टू ही देखेंगे, क्योंकि हम चाहें तो इसे कैसे लिख सकते हैं, minus one multiply by two, ठीक है। आंसर तो वही आएगा क्योंकि टू का मल्टीप्लिकेशन माइनस वन से होगा, माइनस टू ही आएगा, लेकिन इससे क्या हो जाएगा, ये जो टू है ये सेपरेट हो जाएगा, ठीक है। तो हमें बेसिकली चाहिए टू, तो हम टू पे फोकस करेंगे, अभी माइनस के साइन को कर देंगे इग्नोर, ठीक है।
आ गया समझ में? तो यहाँ पर टू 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 एंड यहाँ पर टू टू टू, दो टू हमें कॉमन मिल रहे हैं। देन यहाँ पे x है, यहाँ पर भी x है, यहाँ पर भी x है, ठीक है। उसके अलावा हमें कुछ भी कॉमन नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे two multiply by two multiply by x, तो कितना मिल जाएगा हमें, फोर एक्स मिल जाएगा। तो कॉमन फैक्टर क्या निकल के आ रहा है, फोर एक्स निकल के आ रहा है, ठीक है। आ गया समझ में? इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ten P Q twenty Q R thirty R P, ठीक है। तो इनके भी हम फैक्टर्स निकालेंगे। सबसे पहले टेन पी क्यू, तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, two multiply by five multiply by P multiply by Q. Then उसके बाद क्या है, ट्वेंटी क्यू आर, तो इसमें क्या आ जाएगा, two multiply by two multiply by five multiply by Q multiply by R. Then उसके बाद क्या है, थर्टी आर पी, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, अगर हम थर्टी का निकालते हैं प्राइम factorisation, तो टू फिफ्टीन ज़ा कितना आएगा थर्टी, देन उसके बाद थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड देन उसके बाद फाइव वन ज़ा फाइव, तो क्या आएगा two multiply by three multiply by five multiply by R multiply by P, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए <clears throat> अब यहाँ पर अगर हम बात करें कॉमन फैक्टर्स की, तो तीनों में हमें कॉमन फैक्टर्स क्या दिख रहे हैं, common factors common factors of ten P Q, twenty Q R and thirty R P. तो क्या दिख रहा है हमें कॉमन फैक्टर्स, तीनों में ही टू है, ठीक है। तीनों में ही हमें फाइव भी दिख रहा है। उसके अलावा कुछ दिख रहा है क्या, यहाँ पे पी है लेकिन यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे क्यू है यहाँ पे भी है लेकिन यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे आर है यहाँ पर आर है लेकिन यहाँ पे नहीं है। तो हमें क्या मिल रहा है, सिर्फ टू मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो यहाँ पर कॉमन फैक्टर क्या होंगे, टेन, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। <coughs> नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या देके रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है three x square y cube, ten x cube y square, six x square y square z, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे three x square y cube, ten x cube y square, then उसके बाद six x square y square and then यहाँ पे जेड, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखें, सबसे पहले हम सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम three x square y cube के फैक्टर्स निकाल लेंगे, ठीक है। तो क्या आएगा यहाँ पे, three multiply by x multiply by x multiply by y multiply by y multiply by y, ठीक है। देन उसके बाद हमें क्या दिख रहा है, टेन एक्स cube y square. तो यहाँ पर क्या आएगा, two multiply by five multiply by x multiply by x multiply by x multiply by y multiply by y, ठीक है, आ गया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, six x square y square z. तो यहाँ पर क्या आएगा, two multiply by three multiply by x multiply by x multiply by y multiply by y multiply by z, ठीक है, आ गया समझ में। चलिए अब यहाँ पर अगर हम देखें कॉमन फैक्टर्स तो हमें क्या दिख रहा है, हमें क्या दिख रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे थ्री है, यहाँ पर भी थ्री है, लेकिन यहाँ पर नहीं है, ठीक है। यहाँ पर x है, यहाँ पर x है, यहाँ पर भी x है, ठीक है। यहाँ पर x है, यहाँ पर x है, यहाँ पर भी x है, मतलब दो x तो हमें कॉमन मिल रहे हैं। देन यहाँ पे y है, यहाँ पे y है, यहाँ पर भी y है, यहाँ पर y है, यहाँ पर y है, यहाँ पर भी y है, मतलब दो y भी हमें क्या मिल रहे हैं, कॉमन मिल रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें कॉमन फैक्टर्स की, अगर हम बात करते हैं कॉमन फैक्टर्स की, तो common factors of three x square y cube, ten x cube y square, six x square y square z में हमें क्या कॉमन मिल रहा है, x multiply by x multiply by y multiply by y, मतलब क्या है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर हमें क्या मिल रहा है, कॉमन मिल रहा है, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन, और वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर भी करते चलना है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन सेकंड। क्वेश्चन सेकंड क्या है, फैक्टराइज द फॉलोइंग एक्सप्रेशंस। हमें क्या करना है, ये हमें एक्सप्रेशंस दे के रखे हैं, हमें इन्हें कर देना है फैक्टराइज, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, सबसे पहला क्वेश्चन है सेवन एक्स माइनस फोर्टी टू, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम फैक्टर्स देख लेते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, seven multiply by x, seven x के फैक्टर्स निकालते हैं तो क्या आएगा, seven multiply by x minus forty two के अगर हम फैक्टर्स निकालते हैं तो क्या आएगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, प्राइम factorisation मेथड का यूज। तो यहाँ पर आ रहा है ट्वेंटी वन, देन थ्री की टेबल से होगा थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन एंड देन उसके बाद सेवन वन ज़ा सेवन। तो क्या आ रहा है यहाँ पे, two multiply by three multiply by seven, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हमें क्या दिख रहा है, दोनों में क्या कॉमन है, सिर्फ सेवन कॉमन हमें दिख रहा है, तो सेवन यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। सेवन यहाँ पे लिख दिया तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर एक्स बच रहा है, तो यहाँ पर हम एक्स लिख देंगे, ठीक है। सेवन जो दोनों में कॉमन है उसे हम बाहर निकाल देंगे, उसके बाद जो नंबर्स या वेरिएबल्स हमें दिख रहे हैं वो हम ब्रैकेट में लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर x दिख रहा है, x लिख दिया, यहाँ पर माइनस दिख रहा है, माइनस लिख दिया, यहाँ पर टू मल्टीप्लाई बाय थ्री है मतलब टू थ्री ज़ा सिक्स, तो यहाँ पर हमने सिक्स लिख दिया। तो आंसर क्या आ रहा है, seven bracket open x minus six bracket close, ठीक है। आ गया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट क्या है, सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या है, six P minus twelve Q, ठीक है। तो अगर हम सिक्स पी को देखें तो क्या आएगा, two multiply by three multiply by P, बीच में माइनस का साइन। और अगर हम देखें ट्वेल्व को तो यहाँ पर क्या आएगा, two multiply by two multiply by three multiply by Q, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, two multiply by three, two multiply by three दोनों में ही कॉमन है, तो टू मल्टीप्लाई बाय थ्री क्या आता है, सिक्स, तो हमने यहाँ पे सिक्स लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर बचता है पी, ठीक है, यहाँ पर क्या बचता है पी एंड देन माइनस का साइन, एंड देन यहाँ पर क्या बचता है, यहाँ पर बच जाता है टू क्यू, ठीक है। Two multiply by three six बार लिख दिया, तो यहाँ पर टू बच रहा है एंड यहाँ पर क्यू बच रहा है। तो आंसर क्या आ रहा है, six bracket open P minus two Q bracket close, ठीक है। आ गया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट है question third, seven A square plus fourteen A. क्या दिख रहा है हमें, seven A square plus fourteen A. तो अगर हम देखें, अगर हम डायरेक्टली करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, सेवन, फोर्टीन कैसे आता है, टू मल्टीप्लाई बाय सेवन करके, ठीक है। तो दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में ही सेवन कॉमन है। साथ ही में अगर हम बात करते हैं वेरिएबल्स की, तो यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, ए स्क्वायर, लेकिन यहाँ पे एक ही ए है, मतलब एक ए तो दोनों में ही कॉमन आएगा, है ना। तो यहाँ पर अगर हम सेवन और ए को ले लेते हैं बाहर, ठीक है, क्योंकि दोनों में ही कॉमन है, यहाँ पर भी सेवन है, यहाँ पर भी सेवन आएगा, क्योंकि two multiply by seven fourteen होता है। यहाँ पर ए स्क्वायर है, यहाँ पर ए है, तो एटलीस्ट एक ए तो कॉमन है ना, तो यहाँ पर ए भी हमने बाहर निकाल लिया। तो यहाँ पर क्या बचता है, ए स्क्वायर है, मतलब एक ए अभी भी बच रहा है, बीच में प्लस का साइन, एंड यहाँ पर सेवन बाहर निकाल लिया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन होता है, मतलब टू अभी भी यहाँ पे बच रहा है, ए तो हमने बाहर ही निकाल लिया, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, seven A bracket open A plus two bracket close, ठीक है। आ गया समझ में, बहुत ही इजी है। देन उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर क्या दिख रहा है हमें, minus sixteen Z plus twenty Z cube, ठीक है। क्या दिख रहा है हमें, minus sixteen Z plus twenty Z cube. तो इसमें आप कॉमन क्या दिख रहा है, हमें ये पता है कि सिक्सटीन एंड ट्वेंटी में फोर तो कॉमन आएगा ही, क्योंकि फोर की टेबल में सिक्सटीन भी आता है एंड फोर की टेबल में ट्वेंटी भी आता है। तो अगर हम फोर को लिख दें बाहर, क्योंकि दोनों में ही कॉमन है, एंड अब अगर हम बात करें किसकी, वेरिएबल्स की, यहाँ पर z है, यहाँ पर z क्यूब, तो मतलब एक z तो कॉमन होगा, यहाँ पर एक ही z है, तो हम एक ही z लिख सकते हैं ना, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एक z भी, ठीक है। आ गया समझ में। तो फोर जेड अगर हम बाहर निकालते हैं तो यहाँ पर क्या बचेगा, फोर फोर से सिक्सटीन होता है, तो मतलब यहाँ पे एक फोर तो बच रहा है, माइनस का साइन भी बच रहा है, तो माइनस का साइन भी लगा देंगे। जेड हम बाहर लिख चुके हैं तो अभी हमें अंदर लिखने की ज़रूरत नहीं है। बीच में क्या आएगा, प्लस का साइन, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी है, ट्वेंटी में से फोर बाहर निकाला है तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बच जाएगा फाइव, क्योंकि फोर फाइव ज़ा ही ट्वेंटी होता है, तो फोर बाहर निकाल लिया, अभी फाइव तो भी बच रहा है ना। देन उसके बाद जेड क्यूब है, तो एक जेड बाहर निकाल लिया तो दो जेड अभी भी अभी भी बच रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, जेड स्क्वायर, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है, four z bracket open minus four plus five z square bracket close, ठीक है। जिसे हम कैसे लिख सकते हैं, पॉजिटिव वाले को आगे लिख सकते हैं, मतलब फाइव जेड स्क्वायर एंड उसके बाद माइनस फोर को हम बाद में भी लिख सकते हैं, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए अभी आप इतना नोट डाउन कर लिए कर लीजिए, देन हम आगे देखते हैं। कर लिया आपने नोट डाउन? चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, फिफ्थ क्वेश्चन है twenty L square M plus thirty A L M, ठीक है। तो अगर हम दोनों में देखें, दोनों में ही हमें ज़ीरो ज़ीरो दिख रहा है, है ना। एंड साथ ही में हमें ये भी पता है ट्वेंटी जो है टेन की टेबल में आता है, थर्टी भी टेन के टेबल में आता है। मतलब हमें ऐसी डिजिट देखनी है, मतलब ऐसी डिजिट देखनी है, मतलब यहाँ पर जो दे के रखे हैं ना हमें नंबर्स, वो ऐसी डिजिट हो जो कि कॉमन हो। मतलब जैसे कि थर्टी है, ट्वेंटी है, तो दोनों ही टेन की टेबल में आता है, दोनों ही आता है ना। तो हमें ऐसे नहीं देखना कि ये अलग टेबल में आए और ये अलग टेबल में आए, हमें कॉमन टेबल देखने है, ऐसा नंबर देखना है तो जो जो दोनों से ही डिवाइड हो सके, ठीक है। आ गया समझ में? चलिए देन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर टेन, यहाँ पर भी टेन होगा, टू मल्टीप्लाई बाय टेन ट्वेंटी हो जाएगा। देन एल स्क्वायर है, यहाँ पर भी एक एल है, ठीक है। कॉमन की बात करें तो हमने डायरेक्टली देख लिया है, ये जो दोनों है वो दोनों ही टेन की टेबल में आते हैं, ठीक है। आ गया समझ में? मतलब ये दोनों ही टेन के मल्टीपल्स हैं। या तो हम उल्टा बोल लें कि दोनों ही टेन की टेबल में आते हैं, या हम ऐसे बोल लें कि ये दोनों ही टेन के क्या है, मल्टीपल्स हैं। तो इसका मतलब क्या, दोनों में टेन तो कॉमन आ ही रहा है, है ना। साथ ही में यहाँ पर एल स्क्वायर है। अब अगर हम बात करते हैं किसकी, वेरिएबल्स की, टू मल्टीप्लाई बाय टेन कितना, टू मल्टीप्लाई बाय टेन ट्वेंटी होता है, थ्री मल्टीप्लाई बाय टेन थर्टी होता है। तो अभी हमने क्या किया, दोनों में से टेन को बाहर निकाल लिया क्योंकि दोनों में ही टेन कॉमन है। देन उसके बाद एल की अगर हम बात करें, यहाँ पर एल स्क्वायर है लेकिन यहाँ पे एक ही एल है, तो हम एक ही एल बाहर निकाल सकते हैं, है ना। दोनों में एक एल तो कॉमन है। साथ में बात करें यहाँ पर एक एम है, यहाँ पर भी एक एम है, तो हम एक एम को भी बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचता है, अब कॉमन चीज़ तो हमने बाहर निकाल ली, तो यहाँ पर बचता है टू, साथ में बच जाता है एक एल, क्योंकि हमने सिर्फ और सिर्फ एक ही एल को बाहर निकाला है। एंड यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर प्लस का साइन, एंड यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर थ्री, एंड एल एम तो बाहर आ गया, तो यहाँ पर बचता है ए, ठीक है। तो यहाँ पर फैक्टराइज करने पे आंसर क्या आ रहा है, ten L M bracket open two L plus three A bracket close, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप इसे भी नोट डाउन कर लीजिए।
कर लिया आपने नोट डाउन? चलिए, बहुत ही इजी है। अगर आपको डायरेक्टली नहीं हो पा रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, पहले फैक्टराइज, फैक्टराइज कर सकते हैं एक एक टर्म को एंड then उसके बाद कॉमन लिख सकते हैं, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर अब सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या है six question? Five x square y minus fifteen x y square. तो दोनों में ही हमें क्या कॉमन दिख रहा है, फाइव तो दिख ही रहा है क्योंकि फाइव यहाँ पे है एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम फाइव को बाहर ले लेंगे। फिर यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक ही एक्स है तो हम सिर्फ और सिर्फ एक एक्स ही बाहर निकाल सकते हैं। यहाँ पे वाई है, यहाँ पे वाई स्क्वायर है, लेकिन हम सिर्फ एक ही वाई बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। इतना कर लिया। अब यहाँ पर ब्रैकेट में क्या बच रहा है, एक एक्स बच रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक ही एक्स बचेगा, बाकी फाइव एक्स वाई तो हमने बाहर निकाल लिया है ना। देन माइनस का साइन एंड यहाँ पर बच रहा है थ्री एंड उसके बाद वाई। आ गया समझ में? कैसे किया हमने, फाइव एक्स वाई दोनों में से बाहर निकाल लिया। जब फाइव एक्स वाई को बाहर निकाल लिया तो बच क्या रहा है, यहाँ पर एक एक्स बच रहा है, माइनस का साइन बच रहा है एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है, जिसमें से फाइव बाहर निकाला है तो थ्री अभी भी यहाँ पर है, ठीक है। एक्स हमने बाहर निकाल लिया है, वाई भी बाहर निकाल लिया, लेकिन एक वाई अभी भी बचा हुआ है तो हमने यहाँ पे वाई लिख दिया, ठीक है। आ गया समझ में? चलिए <clears throat> अभी हम नेक्स्ट देख लेते हैं सेवन्थ। तो सेवन्थ क्या है, ten a square minus fifteen b square plus twenty c square, ठीक है। तो हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर टेन है, यहाँ पे फिफ्टीन, यहाँ पर ट्वेंटी, दोनों मतलब तीनों ही फाइव की टेबल में आते हैं, तो मतलब फाइव इनमें तो कॉमन निकलेगा ही। तो हम क्या करेंगे, फाइव को बाहर लिख देंगे, ठीक है। देन यहाँ पे ए स्क्वायर है, यहाँ पे बी स्क्वायर, यहाँ पे सी स्क्वायर, तीनों में ही डिफरेंट दिख रहा है हमें, तीनों में ही क्या दिख रहा है, डिफरेंट दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फाइव को ही बाहर निकालेंगे, ठीक है। इतना आया समझ में? यहाँ हम एक काम करते हैं, इसको तोड़कर लिखते हैं क्योंकि थ्री थ्री टर्म्स अभी हम ये दे के रखे हैं तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, two multiply by five multiply by a multiply by a, ठीक है। इतना आ गया समझ में, माइनस का साइन। देन उसके बाद क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा three multiply by five multiply by b multiply by b, ठीक है। आ गया समझ में, टू फाइव ज़ा टेन एंड ए स्क्वायर मतलब a multiply by a, minus का साइन है। देन उसके बाद फिफ्टीन को फैक्टराइज करते हैं तो three multiply by five and b square है मतलब बी मल्टीप्लाई बाय बी, ठीक है। देन यहाँ पे प्लस का साइन, देन उसके बाद two multiply by two multiply by five करेंगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा, ठीक है। आगे समझ में, डायरेक्टली नहीं समझ आ रहा है तो आपको क्या करना है, प्राइम factorisation मेथड का यूज़ करना है, तो यहाँ पे फैक्टर्स निकल के आ जाएंगे, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे सी मल्टीप्लाई बाय सी, तो अगर आप तीनों में देखो सिर्फ और सिर्फ आपको फाइव ही कॉमन मिलेगा, तो हम यहाँ पे फाइव लिख देंगे।
देन फाइव बाहर निकाल दिया तो यहाँ पे क्या बच रहा है, अभी भी टू ए स्क्वायर बच रहा है, बीच में माइनस का साइन। यहाँ पे क्या बच रहा है, थ्री बी स्क्वायर प्लस का साइन। यहाँ पे क्या बच रहा है, फोर सी स्क्वायर बच रहा है। तो हमारा आंसर क्या आएगा, five bracket open two A square minus three B square plus four C square bracket close, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या देके रखा है, नेक्स्ट हमें देके रखा है एट क्वेश्चन, जो कि क्या है, minus four A square plus four A B minus four C A. तो डायरेक्टली देख के समझ आ रहा है तीनों में ही फोर कॉमन है, फोर को बाहर लिख देंगे। तीनों में ए भी कॉमन है, ए भी आ रहा है तो हम ए भी बाहर लिख देंगे, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर माइनस बच रहा है एंड साथ ही में ए बच जाएगा, क्योंकि हमने सिर्फ और सिर्फ एक ए को बाहर निकाला है, लेकिन यहाँ पे ए स्क्वायर था मतलब दो ए आते हैं तो एक ए अभी भी ब्रैकेट में बच जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्लस का साइन फोर ए बाहर निकाल लिया तो यहाँ पे बी बच रहा है, ठीक है। फोर ए बाहर निकाल लिया तो यहाँ पर माइनस एंड साथ में सी बच रहा है, ठीक है। तो फैक्टराइज करने पे आंसर क्या आ रहा है, four A bracket open minus A plus B minus C bracket close, ठीक है। आ गया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट नाइन क्वेश्चन क्या है, x square y z plus x y square z plus x y z square, ठीक है। इतना आया समझ में। तो तीनों में ही अगर हम देखें हमें x कॉमन मिल रहा है, साथ ही में अगर हम y को देखें तो y भी कॉमन मिल रहा है, साथ ही में हम z को देखें तो z भी कॉमन मिल रहा है, लेकिन सिर्फ एक x, एक y और एक z कॉमन मिल रहा है। तो मतलब x y z को हम बाहर निकालेंगे तो यहाँ पर क्या बच रहा है, x y z को बाहर निकाला तो यहाँ पर दो x थे तो एक x अभी भी बच रहा है, प्लस का साइन, यहाँ पे दो y थे तो एक y अभी भी बच रहा है, प्लस का साइन, यहाँ पे दो z थे तो एक z अभी भी बच रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा, x y z bracket open x plus y plus z bracket close, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये क्या है, ये आपके लिए होमवर्क है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है फैक्टराइज करके आपका आंसर क्या आया है, ठीक है। क्योंकि नाइन क्वेश्चंस मैंने करवा लिए तो एक आपके लिए होमवर्क बनता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन थर्ड। क्वेश्चन थर्ड क्या है, फैक्टराइज। हमें क्या करना है, फैक्टराइज करना है, जिसमें पहला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर लिख लेते हैं या यहीं पर देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है x square plus x y plus eight x plus eight y. अब यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर फोर टर्म्स हमें देके रखे हुए हैं, तो ऐसे टर्म्स को हम फैक्टराइज कैसे करेंगे। सबसे पहले तो हमें सिमिलर टर्म्स को ग्रुप में डिवाइड करना होगा, जैसे कि एक ग्रुप ये बना लिया, दूसरा ग्रुप ये बना लिया, ठीक है, एंड देन इनको फैक्टराइज करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन की, सबसे पहला ग्रुप क्या है, x square plus x Y, ठीक है, इतना आया समझ में। तो एक्स स्क्वायर मतलब एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स, बीच में प्लस का साइन, देन एक्स वाई मतलब एक्स मल्टीप्लाई बाय वाई। तो दोनों में ही हमें x कॉमन दिख रहा है तो x को बाहर लिख देंगे, फिर एक x यहाँ पे बच रहा है, बीच में प्लस का साइन, एंड यहाँ पे क्या बच रहा है, यहाँ पे y बच रहा है, ठीक है, आ गया समझ में। दोनों में से x को बाहर निकाल रहे हैं तो बच क्या रहा है, एक x एंड यहाँ पर एक y एंड प्लस का साइन, ठीक है, इतना आया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है eight x plus eight Y. तो हमें क्या दिख रहा है, eight multiply by x plus eight multiply by y लिख देंगे, तो दोनों में ही एट हमें कॉमन दिख रहा है, जिसे हम बाहर निकालेंगे तो यहाँ पर x प्लस वाई बच रहा है, ठीक है, आ गया समझ में। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इस एक्सप्रेशन को लिखेंगे जो कि क्या है, x square plus x y plus eight x plus eight y, ठीक है। अब इस आ, मतलब ये जो ग्रुप था इसमें फैक्टराइज करने पे क्या आंसर आया है वो हम लिखेंगे। क्या आंसर आया है, एक्स एक्स प्लस वाई, ठीक है। बीच में क्या है, प्लस का साइन, तो यहाँ पर भी हम क्या लगा देंगे, प्लस का साइन। अब इस ग्रुप को फैक्टराइज करने पे आंसर क्या आया है, एट एक्स प्लस वाई, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एट एंड यहाँ पर एक्स प्लस वाई, ठीक है, इतना आ गया समझ में। तो हमें क्या दिख रहा है, दोनों में ही x प्लस वाई कॉमन है, तो हम क्या करेंगे, x प्लस वाई को बाहर निकालेंगे, तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पर x प्लस एट अभी भी बच रहा है, तो यहाँ पर हम x प्लस एट लिख देंगे, ठीक है, आ गया समझ में। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, रीग्रुपिंग करके ग्रुप बना के हम फैक्टराइज करके आंसर लेकर आ सकते हैं। आ गया समझ में आया है तो आप नोट डाउन कर लीजिए, कर लिया नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन सेकंड। क्वेश्चन सेकंड क्या है, fifteen x y minus six x plus five y minus two, ठीक है। सबसे पहले ग्रुप बनाएंगे तो एक ये ग्रुप बना लेते हैं, एक ये ग्रुप बना लेते हैं। तो ग्रुप बनाने पे सबसे पहला ग्रुप क्या है, fifteen x y minus six x, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखें दोनों में हमें क्या कॉमन मिल जाएगा, दोनों ही थ्री की टेबल में आते हैं तो थ्री हमें कॉमन मिल जाएगा, थ्री को बाहर निकालेंगे। दोनों में हमें एक्स भी कॉमन दिख रहा है तो यहाँ पर एक्स लिख देंगे, ठीक है। तो थ्री एक्स जब हमने बाहर निकाला तो यहाँ पर क्या बच रहा है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है, थ्री बाहर निकाला तो फाइव अभी भी बचेगा। एक्स हमने बाहर निकाला है लेकिन वाई तो अभी भी बच रहा है। यहाँ पर माइनस का साइन है, यहाँ पर भी लग जाएगा। देन यहाँ पर भी हमने थ्री को बाहर निकाला है, इसमें से भी हमने थ्री को बाहर निकाला है तो टू थ्री ज़ा सिक्स होता है लेकिन टू तो अभी भी बचेगा ना, एंड एक्स भी बाहर निकाला है तो मतलब सिर्फ और सिर्फ टू ही बचेगा। तो यहाँ पर आंसर क्या आ रहा है, three x bracket open five y minus two bracket close, ठीक है। अब नेक्स्ट ग्रुप क्या है, फाइव वाई माइनस टू, ठीक है। अब अगर हम ध्यान से देखें, इन दोनों ही टर्म्स में हमें कोई भी कॉमन चीज़ नहीं मिलेगी। इसका मतलब क्या है, अगर किसी में हमें किसी भी टर्म में कॉमन कुछ नहीं मिलता है तो उसका कॉमन फैक्टर क्या होता है, वन होता है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था। तो यहाँ पर हम दोनों में से सिर्फ और सिर्फ वन को बाहर निकालेंगे, ठीक है। वन को बाहर निकाला तो यहाँ पर फाइव वाई अभी भी बच रहा है, माइनस टू अभी भी बच रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ गया, one bracket open five y minus two bracket close, ठीक है। अब इस एक्सप्रेशन को हम लिख देंगे fifteen x y minus six x plus five y minus two, ठीक है। आगे समझ में। तो इस ग्रुप की अगर हम बात करें, आंसर क्या आया था, three x five y minus two, ठीक है। देन बीच में क्या है, प्लस का साइन, यहाँ पे प्लस का साइन लग जाएगा। इस ग्रुप की बात करें तो क्या आंसर आ रहा है, one five y minus two, ठीक है। अब दोनों में अगर हम देखें five y minus two, five y minus two क्या है, कॉमन है। तो अब हम क्या करेंगे, फाइव वाई माइनस टू को बाहर लिख देंगे। तो यहाँ पर ब्रैकेट में क्या बचेगा, थ्री एक्स प्लस वन। इन दोनों मतलब ये दोनों कॉमन आ रहे थे तो दोनों में से एक बार हमने बाहर लिख दिया, मतलब इन दोनों ये जो है, ये जो हमें दिख रहा है फाइव वाई माइनस टू, इसको हमने बाहर लिख दिया तो बच क्या रहा है यहाँ पे थ्री एक्स, तो थ्री एक्स आ गया। यहाँ पे प्लस वन, तो यहाँ पर हमने प्लस वन लिख दिया, ठीक है। तो ऐसे करके हमने क्या किया, फैक्टराइज कर लिया है। तो आप जल्दी से इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या है, eight x plus b x minus eight a y minus b y. तो ये एक ग्रुप बन जाएगा एंड ये एक ग्रुप बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे सबसे पहला group a x plus b x, दोनों में क्या कॉमन दिख रहा है, साफ देखकर ही पता चल रहा है एक्स कॉमन है। तो बच क्या रहा है यहाँ पर ए, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर बी, ठीक है। तो मतलब क्या है, फैक्टराइज करने पे x bracket open a plus b bracket close हमारा आंसर आया है, ठीक है। फिर नेक्स्ट ग्रुप देख लेते हैं। नेक्स्ट ग्रुप क्या है, minus a y minus b y. तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, हम इसे कैसे लिख सकते हैं, दोनों में हमें क्या दिख रहा है, वाई कॉमन, तो हम <coughs> y को बाहर लिख देंगे, ठीक है। Y को बाहर लिखा तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर माइनस ए बच रहा है एंड यहाँ पर बच रहा है माइनस बी। यहाँ पर माइनस ए बच रहा है, यहाँ पर माइनस बी बच रहा है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पर ए प्लस बी है एंड यहाँ पर माइनस ए माइनस बी है। और हमने बाकी के क्वेश्चंस में क्या देखा था कि एटलीस्ट एक जो आता है, ए यहाँ पर जो ब्रैकेट में होता है और यहाँ पर जो ब्रैकेट में होता है, दोनों ग्रुप में से ये जो ब्रैकेट वाला आता है वो कॉमन आता है। लेकिन यहाँ पर तो हमें कॉमन नहीं दिख रहा है, सेम नहीं दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, वाई की जगह माइनस वाई को बाहर लिख देंगे। किसे बाहर लिखेंगे, माइनस वाई को, मतलब इन दोनों में से हम माइनस साइन को कॉमन ले रहे हैं, बाहर लिख रहे हैं। तो जब हम माइनस के साइन को बाहर लेते हैं या कॉमन लेते हैं तो अंदर वाले साइन हो जाते हैं चेंज। मतलब यहाँ पर माइनस वाई हमने बाहर ले लिया तो यहाँ पर ए बचेगा, पॉजिटिव ए आएगा। यहाँ पर माइनस का साइन है, लेकिन माइनस का साइन हमने बाहर ले लिया तो साइन चेंज होगा, प्लस का साइन आ जाएगा एंड बी बच रहा है तो यहाँ पर बी आ जाएगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर भी ए प्लस बी है, यहाँ पर भी हमें ए प्लस बी मिल गया, ठीक है, आ गया समझ में। तो अब हम लिख देते हैं यहाँ पे एक्सप्रेशन क्या है, A x plus B x minus A y minus B y, ठीक है, इतना आ गया समझ में। तो ये जो ग्रुप है इसको फैक्टराइज करके क्या आंसर आया, एक्स ए प्लस बी, ठीक है। एंड ये जो ग्रुप है इसको फैक्टराइज करके क्या आंसर आ रहा है, minus y a plus b. अब आप देख सकते हैं यहाँ पर भी ए प्लस बी है, यहाँ पर भी ए प्लस बी है, तो ए प्लस बी निकल जाएगा कॉमन एंड then उसके बाद यहाँ पर बच रहा है एक्स, यहाँ पर बच रहा है माइनस वाई। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, ए प्लस बी, ठीक है, ब्रैकेट में आ रहा है a plus b and then again bracket में क्या लिखा हुआ है हमने, एक्स माइनस वाई, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो नोट डाउन कर लीजिए, कर लिया आपने नोट डाउन। और वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या दे के रखा है हमें, fifteen P Q plus fifteen plus nine Q plus twenty five P. तो अगर हम बात करें सबसे पहले ग्रुप की, जो कि हम क्या ले रहे हैं, fifteen P Q plus fifteen, तो हमें क्या समझ में आ रहा है, दोनों में क्या कॉमन है, फिफ्टीन कॉमन है, तो यहाँ पर हम फिफ्टीन ले लेंगे, ठीक है। ब्रैकेट ओपन, यहाँ पर क्या बच रहा है अब, पी क्यू बच रहा है, प्लस का साइन, एंड यहाँ पर हमने फिफ्टीन कॉमन ले लिया है तो कुछ भी नहीं बच रहा है, तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पर, यहाँ पर हम लिख देंगे वन, ठीक है, क्योंकि फिफ्टीन वन सा फिफ्टीन ही अल्टीमेटली आंसर आएगा, ठीक है। आ गया समझ में। तो जहाँ पर हमें दिख रहा है कुछ नहीं बच रहा है ना, तो हम वहाँ पे क्या लिख देते हैं, वन लिख देते हैं, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए अब उसके बाद अगर हम नेक्स्ट ग्रुप की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, nine Q plus twenty five P, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखें nine Q and twenty five P में हमें कुछ भी कॉमन नहीं मिलेगा, ठीक है। फैक्टराइज करके अगर आप देखेंगे तब भी आपको कॉमन नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर हमें कुछ भी कॉमन नहीं मिल रहा है, तो इनका कॉमन फैक्टर क्या होगा, वन होगा, ठीक है। तो वन अगर हमने बाहर निकाला है तो nine Q as it is आ जाएगा, प्लस ट्वेंटी फाइव पी भी एज इट इज़ आ जाएगा, ठीक है। आ गया समझ में। अब हम क्या करेंगे, अब हम लिख देंगे यहाँ पे एक्सप्रेशन जो कि क्या है, fifteen P Q plus fifteen plus nine Q plus twenty five P, ठीक है। तो इस ग्रुप में आंसर क्या आ रहा था, fifteen P Q plus one, ठीक है। एंड इस ग्रुप में हमारा आंसर क्या आ रहा था, plus one Nine Q plus twenty five P, ठीक है, आ गया समझ में। तो यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर हमें दिख रहा है कि ये जो है एंड ये जो है दोनों ही क्या है, दोनों ही अलग है। क्या दिख रहा है हमें यहाँ पर, हमें क्या दिख रहा है कि जो हमें यहाँ पे आंसर मिला है एंड यहाँ पे आंसर मिला है, दोनों ही क्या हैं, अलग अलग है। तो हम यहाँ में यहाँ से कॉमन कुछ निकाल सकते हैं क्या, नहीं निकाल सकते। तो हमें क्या करना होगा, ग्रुप को चेंज करना होगा। हमने डायरेक्टली ये ग्रुप लिया एंड ये ग्रुप लिया है ना, सीधा सीधा हमने ग्रुप ले लिया, पहले के दो एंड लास्ट के दो, जिसमें हम क्या देख पा रहे हैं, दोनों के आंसर क्या आ रहे हैं, डिफरेंट आ रहे हैं। तो इसलिए हम फैक्टराइज ही नहीं कर पा रहे एट द एंड जाके। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम ग्रुप को चेंज करेंगे। क्या करेंगे, ग्रुप को चेंज करेंगे। यहाँ पर आके आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको अच्छे से देखना पड़ेगा। यहाँ पर तो कुछ कॉमन ही नहीं मिल रहा था ना, यहाँ पर कॉमन कुछ मिल ही नहीं रहा था, इसलिए यहाँ पर भी हमें कुछ कॉमन नहीं मिल पाया है। तो अब हम क्या करेंगे, ग्रुप को चेंज करके लिखेंगे। कैसे, यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर जो फिफ्टीन पी क्यू है एंड यहाँ पर जो नाइन क्यू है, इसका ग्रुप बन सकता है। क्यों बन सकता है, दोनों ही थ्री की टेबल में आते हैं, है ना, इजी रहेगा। नेक्स्ट अगर हम देखें, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फिफ्टीन है, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव पी है, इसका भी ग्रुप बन सकता है क्योंकि दोनों ही फाइव की टेबल में आता है। तो इसका मतलब क्या है, ये जो ग्रुप हम बनाएंगे, ये जो ग्रुप हम बनाएंगे ये हमारे लिए ज़्यादा इजी रहेगा फैक्टराइज करना एंड हमारा आंसर उसी से निकल के आएगा। ठीक है, आ गया समझ में। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको पहले चेकआउट करना है, आपको देखना है कि हम इजी ग्रुप कौन सा बना सकते हैं। ठीक है, आ गया समझ में। तो यहाँ पर हम लिखेंगे fifteen P Q plus nine Q. ठीक है, तो 15 एंड 9 में सबसे पहले तो 3 कॉमन आता है, हम 3 को बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, एंड दोनों में क्यू भी कॉमन है, क्यू को भी हम बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर बच जाएगा 5, क्योंकि 5 थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है, 3 हमने बाहर निकाल लिया तो अभी भी 5 बच रहा है। साथ में क्या बच रहा है, पी, तो यहाँ पर हम पी लिख देंगे, बीच में प्लस का साइन। देन उसके बाद यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है नाइन क्यू, जिसमें से हमने थ्री बाहर निकाल लिया तो थ्री अभी भी बचेगा क्योंकि थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, एक थ्री बाहर निकाल लिया, एक थ्री अंदर रहेगा, क्यू भी बाहर निकाल चुके हैं तो अभी सिर्फ थ्री ही आएगा। ठीक है, तो फैक्टराइज करने पे क्या आया है, three Q bracket open five P plus three bracket close. ठीक है, इतना आ गया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट ग्रुप हम क्या बना रहे हैं, फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी फाइव पी। क्या बना रहे हैं हम, फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी फाइव पी, दोनों में से हमें फाइव कॉमन मिल जाएगा, और कुछ कॉमन मिल रहा है नहीं, तो यहाँ पर हम लिख देंगे ब्रैकेट ओपन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है, फाइव हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पर थ्री आएगा, बीच में प्लस का साइन, फाइव कॉमन ले लिया तो फाइव अभी भी बचेगा क्योंकि फाइव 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 ज़ा क्या होता है ट्वेंटी फाइव, एक फाइव हमने बाहर निकाल लिया, एक फाइव अभी भी बच रहा है एंड साथ में क्या बच रहा है पी। तो अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पर क्या है थ्री प्लस फाइव पी, यहाँ पर क्या था फाइव पी प्लस थ्री, तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं फाइव five p plus three, दोनों ही पॉजिटिव है तो हम पोजीशन चेंज करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमें क्या मिल गया है, ये एंड ये कॉमन मिल गया है। अब इजीली क्या हो जाएगा, फैक्टराइज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक्सप्रेशन लिखेंगे fifteen p q plus fifteen plus nine q plus twenty five p, ठीक है। जिसमें हमने जो ग्रुप किया था ना, तो जो ग्रुपिंग करी थी हम उसको साथ में लिख देंगे। जैसी ग्रुपिंग करी थी हम उसे ऐसे ही एक्सप्रेशन बना के लिखेंगे, ठीक है। फिफ्टीन पी क्यू साथ में लिखा था नाइन क्यू, तो यहाँ पर नाइन क्यू आएगा। देन उसके बाद fifteen plus twenty five p आ जाएगा, ठीक है। इतना आ गया समझ में। तो पहले ग्रुप में आंसर क्या आया है, three q five p plus three, ठीक है। देन उसके बाद नेक्स्ट ग्रुप में आंसर क्या आया है, plus five five p plus three. अब दोनों में हम देख सकते हैं five p plus three, five plus five p plus three दोनों में ही क्या है, कॉमन है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, फाइव पी प्लस थ्री लिख देंगे। एंड उसके बाद यहाँ पर क्या बच रहा है, थ्री क्यू, एंड यहाँ पर क्या बच रहा है, प्लस फाइव। तो थ्री क्यू प्लस फाइव हमने लिख दिया। तो आंसर क्या आ रहा है, bracket open five p plus three bracket close, bracket open three q plus five and bracket close, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, नेक्स्ट क्या देके रखा है। नेक्स्ट हमें देके रखा है z minus seven plus seven x y minus x y z. तो अगर आप ध्यान से देखें ना, z माइनस सेवन में हमें कुछ कॉमन नहीं मिलेगा। यहाँ पर तो फिर भी मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं मिल रहा है। तो कॉमन बनाने के लिए हम ग्रुप को चेंज करेंगे। कैसे, यहाँ पर हमें z दिख रहा है, यहाँ पर भी माइनस एक्स वाई जेड है जिसमें z कॉमन है, तो हम इसका एंड इसका ग्रुप बना सकते हैं बिल्कुल। एंड यहाँ पर सेवन एंड सेवन हमें कॉमन दिख रहा है तो हम इसका ग्रुप बना सकते हैं, ठीक है। आ गया समझ में। तो यहाँ पर हम क्या ले रहे हैं, z minus x y z का ग्रुप ले रहे हैं जिसमें z कॉमन मिल रहा है। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर वन माइनस का साइन एंड यहाँ पर क्या बच रहा है, एक्स वाई, ठीक है। यहाँ पर जब हमने z को बाहर लिख दिया तो कुछ नहीं बच रहा था, इसलिए हमने यहाँ पर क्या लिख दिया, one and then minus and then यहाँ पर भी z बाहर निकाला है तो एक्स वाई बच रहा है, तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, एक्स वाई, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए अब नेक्स्ट ग्रुप क्या होगा, minus seven plus seven x y, ठीक है। तो इसको फैक्टराइज कैसे करेंगे, जल, जल्दी से करके बताइए पहले इसे। कर लिया आपने नोट डाउन, मतलब नोट डाउन आपने कर लिया ना सॉल्व। क्या आया आंसर, क्या आएगा यहाँ पे, हमें यहाँ पे सेवन दिख रहा है, यहाँ पे भी सेवन दिख रहा है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे सेवन, ठीक है। दोनों में सेवन कॉमन है। अब सेवन बाहर निकाला है तो यहाँ पर माइनस का साइन दिख रहा है, तो यहाँ पर क्या आएगा, माइनस वन, बीच में आएगा प्लस का साइन। अब यहाँ पे सेवन बाहर निकाला है तो क्या बच रहा है, यहाँ पे एक्स वाई बच रहा है, ठीक है।
तो अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पर क्या है माइनस वन, लेकिन यहाँ पर तो वन था। यहाँ पर क्या है माइनस एक्स वाई और यहाँ पर क्या है प्लस एक्स वाई, लेकिन हमें तो सेम चाहिए रहता है ना, कॉमन चाहिए रहता है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम सेवन की जगह माइनस सेवन को बाहर निकालेंगे, मतलब माइनस को भी हम कॉमन लेंगे। इससे क्या होगा, अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, ठीक है, आ गया समझ में। तो जब हम सेवन की जगह माइनस सेवन बाहर निकाल रहे हैं ना, तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर वन बचेगा, क्योंकि minus seven multiply by one कितना होगा, माइनस सेवन ही होगा, ठीक है। बीच में प्लस का साइन, बीच में प्लस का साइन है तो क्या प्लस का साइन लगेगा, नहीं। अभी जस्ट थोड़ी देर पहले बताया था, जब हम माइनस का साइन निकाल लेते हैं ना कॉमन, तो साइन हो जाते हैं चेंज। जैसे कि यहाँ पे माइनस का साइन था, हमने पॉजिटिव वन लिखा है, तो यहाँ पर पॉजिटिव का साइन है, हम यहाँ पे नेगेटिव का साइन लगाएंगे, ठीक है, आ गया समझ में। तो यहाँ पर प्लस का साइन नहीं लगेगा बल्कि माइनस का साइन लगेगा। सेवन माइनस सेवन तो बाहर निकला है, तो यहाँ पर क्या बच रहा है एक्स वाई, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एक्स वाई, ठीक है। तो अब हम देख सकते हैं यहाँ पर भी क्या है वन माइनस एक्स वाई, यहाँ पर भी क्या है वन माइनस एक्स वाई, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो एक्सप्रेशन लिख लेते हैं, z minus x y z, then minus seven plus seven x y, ठीक है। फैक्टराइज करने पे क्या आया है, z bracket open one minus x y, ठीक है, देन उसके बाद minus seven one minus x y. तो दोनों में ही हमें क्या दिख रहा है, one minus x y common है, तो हमने यहाँ पे कॉमन लिख दिया, ठीक है। इतना आ गया समझ में। देन उसके बाद हमें क्या दिख रहा है, देन उसके बाद हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर बच रहा है z एंड यहाँ पर क्या बच रहा है माइनस सेवन। ये जो कॉमन आया इसे हमने बाहर लिख दिया, फिर उसके बाद यहाँ पर z बच रहा है एंड यहाँ पे माइनस सेवन, तो वो भी हमने लिख दिया है। तो आंसर क्या आया है, bracket open one minus x y bracket close, then again bracket open z minus seven bracket close, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? चलिए, तो यहाँ पे होती है हमारी वीडियो कंप्लीट। एक्सरसाइज 12.1 हमने बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर लिया है एंड जो होमवर्क दिया है वो आपको करना है एंड कमेंट सेक्शन में उसका आंसर बताना है। वीडियो अच्छी लगी है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना है एंड देन फिर जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट एंड ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and e notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter, आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ ये जानने के लिए करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाके कर देना होगा Magnet Brains को subscribe. Thank you so much.